पलक जपकते ही चोरों ने तीन घरों को बनाया निशाना लाखो की चोरी जनपदम रोहा के थाना नौगामा सादाथ छेत्र के गाउं गुलडिया में पलक जपकते ही चोरों ने एक साथ तीन घरों को निशाना बनाया और लाखो की रकम वस्सोने चांदी के जेवर लूट कर फरार हो गए। चोरी की सूचना मिलते ही, परीजनों ने चोरी की वारदात की जानकारी 112 नमबर पुलिस को दी। सुभा रात दो बच कर 45 मिनिट के आसपास चोरों ने दो मंजिली मकान के पीछे से चड़कर विंडो तोड़कर कमरे में गुज गए जिसमें बारी बारी से मकान के ताले तोड़कर वारदात को अंजाम देते हुए 13 तोले सोना और नगत रुपए एक हाथ साफ कर दिये वहीं पर देशराज के छोटे भाई रामवीर के परिजन चट पर सो रहे थे चोरों ने जीने का दर्वाजा लॉक कर दिया घर में रखी पिजोरी तोड़कर 50,000 रुपए और 4 तोला सोना और कपड़ा की चोरी को अंजाम दे दिया और उसके बाद चोरों ने उनके भाई उम चालक हैं उम्बीर परिजन के साथ छट पर सो रहा था चोरों ने पलक जपकते ही उम्बीर के घर में घुसकर संदूग का ताला तोल कर पांच तोला सोना चांदी के आभूशन जिसमें 13 लाग की चोरी पर हाथ साफ कर दिया पुलिस इस मामले में जुद गई है है मैं इसके लाब ले गए है इसके लाब इसके लाब ले ले गए मेरे पुत्र बदुगा उसका सब ये मैं जीवरात गःने तर्क जहे Concept веч even कर गजदी कर गाता तो उसके लिEDं एसको जैघ अरभात धर्ला दो एकवार शादी आग रिचे कर गए था त Primary तोन आंदी कर्ली कर यह सब इसमें भी तीम की होते हैं, इसे फेल अब आए तो सारा घर ऐसे हुआ था, कपड़े भिक्रेदे, बिस्तर भिकले थे समुख से, फिर बस हमने देखा हमाया हम भी छोड़ लोगी, फिर अंदर पिलिश को बताया, फिर फिर पिलिसमें आपर सारी हुआते हैं कितने लाकी सोरी हो चीजिए? सारे तीन चार लागता है, एक चोड़ी हो चीजिए हुआते हैं